महाराष्ट में आने वाले वक्त में चुनाव हैं, 21 अक्टूबर को चुनाव हैं और उसी को लेकर NCP ने अपनी सदत्तर उमीदवारों की पहले लिस्ट को जारी कर दिया है तो 12-30 से चुनाव लड़ेंगे अजीत पवार और महाराष्ट में 21 अक्टूबर को वोटिंग होगी तो 24 अक्टूबर को मत करना होगी आला कि आपको बता दे कि कुछ मद्भेद भी पिछले दिनों सामने आये थे अजीत पवार को लेकर कि शायद वो चुनाव न लड़े इसको लेकर काफी बार चीजे सामने आये लेकिन आखरकार अजीत पवार का भी नाम यहां पर शामिल है सदत्र उमिद्वारों की जो सुची जारी की गई है एंसीपी के जरीए तो इस लिस्ट में वरिशनेत आजीत पवार है जेंद पाटिल है और छगण भुजबल के नाम भी शामिल है और पाटि शरत पवार के पोत्र रोहित पवार एहमद नगर जिले के करज़त जाम खेडा से पहली बार चुनाबी मैदान में उतरेंगे और उनका मुकाबला जो है वो बीज़ेपी के विधायक और मंत्री शिंदे से होगा